फ्रेंड्स, आज हम शेयर करने वाले हैं कि अभी सर्दी के पौधे को हम फ्रेंड्स ऐसे मिट्टी में लगाए जिससे कि हमें ज़्यादा केयर ना करना पड़े। तो आज हम विंटर plant के लिए या परमानेंट plant के लिए मैं कैसे मिट्टी बनाती हूँ, वैसे ही मिट्टी हम सब बना सकते हैं। फ्रेंड्स, बहुत अच्छे से हम फूल ले सकते हैं, वेजिटेबल ले सकते हैं। तो आज हम मिट्टी के बारे में आप सबके साथ बात करेंगे कि मैं अपने पौधे के लिए कैसे मिट्टी बनाती हूँ। तो अभी देखिए गुलदाउदी का, पिटोनिया का, कुछ दिन बाद डहलिया का, बहुत सारे फूल सर्दी के होते हैं फ्रेंड्स, बहुत सारे वेजिटेबल होते हैं जिसे हम बहुत आसानी से उगा सकते हैं, जैसे धनिया, पालक, मेथी, ये बहुत ही आसानी से उगने वाला चीज़ है और बहुत सारे पौधे हम अपने garden में इस टाइम में शामिल करते हैं। तो मैं कुछ ही पौधे अभी ख़रीद के लगाई हूँ और कुछ ही Seedlings से तैयार हो रहे हैं। अभी ज़्यादा पौधे देखने को नहीं मिल रहा है फ्रेंड्स, इसी कारण हम ज़्यादा पौधे अभी नहीं लिए हैं। तो आज हम मिट्टी कैसे बनाते हैं उसी पे बात करने वाले हैं। हेलो my dear friends, मैं बबली आप सभी का स्वागत करती हूँ अपने फूलों की बगिया में। फ्रेंड्स, उम्मीद करती हूँ कि आज का टॉपिक आप सबको ज़रूर ही पसंद आए। आज जो मिट्टी आप सबके साथ शेयर कर रही हूँ कि मैं अपने पौधे के लिए कैसे मिट्टी बनाती हूँ, वो आप सबको ज़रूर ही पसंद आएगी। तो देखिए, इस समय ना नीचे garden और किचन के जो भी वेस्ट रहता है वो मैं डालती रहती हूँ, ऊपर पौधे लगाती हूँ। तो कुछ दिन पहले भी हम मिट्टी पे वीडियो शेयर किए थे फ्रेंड्स, तो उस दिन हम दो बोरी में से मिट्टी निकाले थे और उसको धूप लगा के फिर रखे थे। तो देखिए, ऐसे ही हमारे garden में होते रहते हैं फ्रेंड्स। पहले हम उसमें कचरे डालते हैं, ऊपर थोड़ा सा मिट्टी डालते हैं, जब वो बैठ जाता है उसके ऊपर हम थोड़ा सा पौधा लगा देते हैं, छोटा सा पौधा कोई भी लगा दिए जिससे कि जिसका रूट नीचे तक ना जाए। ऐसे पौधे हम लगाते हैं तो हमारा मिट्टी अच्छा ही रहता है, नीचे जो हम खाद बनाते हैं वो बहुत अच्छे से तैयार हो जाता है फ्रेंड्स। तो हम इसमें गेंदे का पौधा लगाए थे, बहुत सारे पौधे फूल भी दिए, बहुत सारे पौधे ख़राब भी हो गए फ्रेंड्स। तो बीज से हम पौधा उगाते हैं तो यही फ़ायदा रहता है, कुछ ख़राब भी हो जाते हैं तो कुछ का हम आनंद भी ले लेते हैं फूलों का। तो जो भी इसमें कंपोस्ट नहीं हुए हैं उसे हम फिर से इस ग्रो बैग में डाल रहे हैं और इस मिट्टी को हम दो दिन तीन दिन के लिए धूप में रखेंगे, क्योंकि अभी का मौसम जो है उसमें धूप बहुत हल्का रहता है। तो जो चीज़ कंपोस्ट नहीं हुआ है वो जो बड़े-बड़े से टुकड़े हैं उसे हम निकाल के अलग से ग्रो बैग में डाल रहे हैं, जो छोटे-छोटे से है हम इसी मिट्टी में छोड़ देंगे, उसको जल्दी से कंपोस्ट बनने के लिए हम कुछ डालेंगे। पहले हम इसको दो दिन तक ऐसे ही रहने देते हैं। देखिए, त्यौहार के टाइम में हमारे घर में नारियल आते हैं फ्रेंड्स, तो उसके जटाये भी हम इसमें डाल देते हैं जो छिलके रहते हैं, क्योंकि फ्रेंड्स उससे ना कोकोपीट बनता है और हमारा जो मिट्टी रहता है बहुत ही हल्का रहता है। क्योंकि फ्रेंड्स हम छत पे गार्डनिंग कर रहे हैं, हम ज़्यादा वज़न हम नहीं डाल सकते, इस कारण हम प्लास्टिक के पॉट यूज़ कर रहे हैं, ग्रो बैग में लगा रहे हैं। तो ये दो तीन दिन तीन दिन या चार दिन हो गए, उसके बाद मैं दिखा रही हूँ। तो पूरे मिट्टी को उलट पुलट करते जितने भी बोरी में भरा हुआ था मिट्टी, हम सारे को धूप लगा के और फ्रेंड्स धूप लगने के लिए रख दिए थे, क्योंकि हम कंपोस्ट बनाते हैं तो उसमें चींटी रहते हैं, बहुत तरह के कीड़े रहते हैं, तो धूप लग जाता है तो मिट्टी हमारा फिर से उपजाऊ बन जाता है और इसमें बहुत ज़्यादा मॉइस्चर था वो भी ख़त्म हो गया। तो फ्रेंड्स अभी हम इसमें थोड़ा सा गुड़ का पानी डाल रहे हैं, जिससे कि जो चीज़ कंपोस्ट नहीं हुआ है वो अच्छे से हो जाए। तो गुड़ के पानी से फ्रेंड्स बदबू भी नहीं आते हैं, जल्दी कंपोस्ट भी हो जाते हैं। इस जगह पर आप दही का भी पानी यूज कर सकते हो, पर मैं गुड़ का ही घोल इसमें डालती हूँ। एक कंपोस्ट जल्दी होने के लिए पाउडर भी मिलता है, पर मैं वो सब चीज़ खरीद के नहीं डालती हूँ फ्रेंड्स। तो जो चीज़ घर में है उसी से है हम मिट्टी को अच्छा बनाते हैं और पौधे उगाते हैं। ये जो हमारा मिट्टी तैयार होगा फ्रेंड्स, इसमें ना हमें ज़्यादा fertilizer देने की आवश्यकता नहीं पड़ेगी, क्योंकि इसमें पहले से ही कंपोस्ट बहुत सारा मिला हुआ है। और जो चीज़ कंपोस्ट नहीं हुआ है उसके लिए मैं दही का पानी दी हूँ और सॉरी गुड़ का पानी दी हूँ। आप दही का भी पानी दे सकते हैं, लस्सी भी दे सकते हैं। और एक चीज़ इसमें और मैं डाल रही हूँ जिससे कि ये मिट्टी और भी ज़्यादा उपजाऊ बन जाए। इसके अलावा हमें इसमें कुछ भी डालने की आवश्यकता नहीं पड़ेगी। इस जगह पे फ्रेंड्स आप थोड़ा सा नीम की खली मिला दें। हमारे पास नीम की खली नहीं है, नीम की खली है तो मिला दे। तो जितने भी बैक्टीरिया रहते हैं नीम की खली से ख़त्म हो जाते हैं। आप इसमें थोड़ा सा सरसों खली भी मिला सकते हैं। तो मैं देखिए इसमें वर्मी कंपोस्ट डाल रही हूँ, दो तीन मुट्ठी वर्मी कंपोस्ट दे दूँगी। ये वाला मैं रखती हूँ फ्रेंड्स, मैं रखती नहीं थी। इस बार गर्मी में हमारे बहुत सारे पौधे ख़राब हो गए, उसी को बचाने के लिए ये fertilizer मैं ख़रीदी थी ये, तो इसमें से हम उस टाइम थोड़ा थोड़ा दिए थे। अभी हम बस दो तीन मुट्ठी इतने करके हम इसमें डाल देते हैं, क्योंकि इसमें देखिए बहुत सारे खाद है ही। हम इस ये खाद इसलिए डाल रहे हैं फ्रेंड्स क्योंकि ना इससे केचुए बनते हैं, तो ये केचुए से बना हुआ खाद है। और हम जिस मिट्टी में जिस खाद में बना मिला देते हैं उसमें केचुए बनते हैं फ्रेंड्स। तो इस कारण हम थोड़ा सा इस मिट्टी में डाल रहे हैं और थोड़ा सा हम हल्दी डाल रहे हैं, क्योंकि हमारे पास नीम की खली सरसों खली सब नहीं है। तो बस हम ये दो चीज़ मिला के मिट्टी को अच्छा बनाएंगे। इसमें हम धूप लगा दिए हैं। तो फ्रेंड्स अगर हम लगातार मिट्टी से पौधे को लगाते रहते हैं, हम उससे हार्वेस्ट करते रहते हैं, तो मिट्टी की शक्ति ख़त्म हो जाती है। तो उसको हम धूप लगा के कुछ दिन रेस्ट करने के लिए छोड़ देते हैं, तो वो मिट्टी फिर से उपजाऊ बन जाता है। तो अभी हम इसमें दो चीज़ मिला दिए हैं और अच्छे से धूप भी लग गया है। अब हम इसको पूरे मिट्टी में मिला देते हैं और अच्छे से हम धूप लगा के और ग्रो बैग में भर के रख लेंगे। अब जब भी पौधा लगाना होगा तो हमें मिट्टी तैयारी करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। तो देखिए इस दोनों में हम थोड़ा कम कम रखे हैं क्योंकि हम इसमें गुलदावदी का पौधा अगर दिखेगा तो वो लूँगी और बाकी जो मिट्टी बचे थे उसको हम इस बोरी में भर के रख दिया है। हम इसको ऐसे खुला नहीं छोड़ेंगे, ऊपर से ढक देंगे। तो ढकने से क्या होगा कि इसमें जो भी मॉइस्चर है वो इसी में रहेगा और धीरे धीरे ये जो चीज़ कंपोस्ट नहीं हुआ है वो चीज़ कंपोस्ट हो जाएगा। तो फ्रेंड्स मैं ऐसे ही गार्डनिंग करती हूँ और मुझे फ्रेंड्स ये सब काम करने में बहुत अच्छा लगता है क्योंकि कंपोस्ट बनाना, लिक्विड डालना, ये सब बहुत बदबू आते हैं फ्रेंड्स इस सब में से। तब भी हम अच्छे अच्छे फूल देखते हैं तो इस सब चीज़ भूल जाते हैं फ्रेंड्स। तो ऐसे ही हम बनाते रहते हैं, खाली ग्रो बैग रख देते हैं या कुछ रख देते हैं और उसमें जितने भी कचरे होते हैं garden के, किचन के, हम सारे डालते रहते हैं। तो अभी हम तीन पॉट में मिट्टी भरे हैं। देखिए कुछ दिन पहले हम सीडलिंग को इसमें लगाए थे, तो ये सात आठ दिन पहले मैं लगाई थी। इससे पहले जो हम मिट्टी शेयर किए थे मिट्टी का वीडियो, तो उसके बाद हम लगाए थे। इसमें कल लगाई थी, तो जो पौधे लगता है कि थोड़ा बड़ा हो गया है उसको हम जगह देते जाते हैं। तो फ्रेंड्स एनुअल क्रिस्तमम, हॉली हॉक बहुत ही खूबसूरत फूल होते हैं। तो इस बार हमारे पास दो ही का बीज से पौधा उग पाया फ्रेंड्स। जो भी पिटूनिया, डॉग फ्लावर सबका था उसका बीज से एक भी पौधा तैयार नहीं हुआ। इसमें देखिए हम पहले पानी दे दिए थे जिससे कि रूट टूटे नहीं और हम बहुत आसानी से अभी निकाल लेंगे। जो पौधा लग रहा है कि थोड़ा सा बड़ा हो गया है उसको हम इसमें से निकाल रहे हैं और जो छोटे पौधे हैं उसको हम इसमें फिर से बड़े होने देते हैं और बाद में हम उसको जगह दे देंगे। तो फ्रेंड्स ऐसे ही हम फ्री में बहुत सारे पौधे उगा सकते हैं और फ्री में हम खाद बना सकते हैं, हम अच्छे मिट्टी तैयार कर सकते हैं और सुंदर सुंदर फूल का आनंद ले सकते हैं। सर्दी के फूल सब बहुत ही खूबसूरत होते हैं फ्रेंड्स। garden में अगर हम लगा लिए तो garden से जाने का मन नहीं करता है, मन करता है कि वहीं बैठे रहूँ, इतने खूबसूरत फूल सब होते हैं। तो अभी तो देखिए छोटे छोटे ही है, इसको बड़ा होने में थोड़ा टाइम लगेगा। और फ्रेंड्स हम ऐसे ही जैसे इसमें से थोड़ा बड़ा हो रहा है हम अलग से लगा रहे हैं, वैसे ही करके हम पौधे को जगह देते जाएंगे। तो हम इस मिट्टी में पहले फ्रेंड्स थोड़ा सा पानी डाल देते हैं जिससे कि मिट्टी नीचे तक बैठ जाए और फिर हम इसमें पौधा लगाएंगे। तो देखिए हम तुरंत पानी डाले हैं और मिट्टी अच्छे होने के कारण देखिए दो मिनट में ही सारे पानी इसके निकल गए। अगर मिट्टी अच्छा नहीं रहता तो पानी इसमें भरा ही रहता। तो फ्रेंड्स एक एक चीज़ का ध्यान हमेशा रखना कि कटिंग ले तो उस पौधे में पानी ज़रूर डाल दे पहले। अगर हम सीडलिंग को निकालना चाहते हैं तो उसमें पानी पहले डाल दे जिससे कि मिट्टी हल्का हो जाए। ये दो चीज़ बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी रहते हैं फ्रेंड्स। तो इसमें हम तीन चार करके लगा देते हैं क्योंकि हमारे पास बहुत सारे पौधे हैं और हम एक एक करके कितने सारे पौधे को पॉट देंगे, उतना जगह भी नहीं है, उतना मिट्टी भी नहीं रहता है। तो अभी हम इसमें लगा रहे हैं, बाद में जो ग्रो बैग सब में हम अभी कचरे भर रहे हैं, वो जब भर जाएगा तो ये पूरे पॉट में से निकाल के हम उसमें लगा देंगे पूरे मिट्टी के साथ ही। तो क्या होगा कि ये पौधा ख़राब नहीं होगा। अगर हम सीडलिंग को उसमें लगा देते हैं, अगर मिट्टी कम डालते हैं, कंपोस्ट ज़्यादा रहता है, तो फ्रेंड्स पौधा ख़राब हो जाता है, क्योंकि उसमें मॉइस्चर बहुत ज़्यादा रहता है। तो इसके रूट हम यहाँ से निकाल के लगाए हैं उसमें, तो रूट उसमें फैलेगा नहीं जल्दी, तो इस कारण वो पौधा ख़राब हो जाता है। तो अभी हम इसको छाए वाले जगह में रखेंगे चार पाँच दिन के लिए, जब तक कि इसके ग्रोथ न स्टार्ट हो जाए। और अभी देखिए लगाने के बाद मैं थोड़ा सा पानी दी हूँ और इसको छाए वाले जगह में रख देती हूँ। और भी पौधे हैं जिसको भी मैं जगह दे देती हूँ फ्रेंड्स। तो ऐसे ही मैं गार्डनिंग करती हूँ, मुझे बहुत ही ज़्यादा सुकून मिलता है, बहुत ही ज़्यादा खुशी मिलती है गार्डनिंग करके, पौधे लगा के। और मैं अपने शौक़ के लिए फ्रेंड्स वीडियो बनाती हूँ और गार्डनिंग करती हूँ, मुझे बहुत ही अच्छा लगता है। तो अभी गुलदाउदी के फूल बहुत ही खूबसूरत लग रहे हैं फ्रेंड्स। और अब धीरे धीरे ये ना पिंक वाले जो है वो थोड़ा कलर हल्का हो रहा है, तो जो फूल मुरझा जाएगा उसको मैं काटती जाऊंगी, जिससे कि इसके नीचे और भी कली है तो वो कली अच्छे से खिले। पीला कलर बहुत ही खूबसूरत लग रहा है फ्रेंड्स, दोनों कलर बहुत ही खूबसूरत हैं। गुलदाउदी के बहुत सारे कलर आते हैं, तो देखिए नीचे इसके बहुत सारे कली है, पर जो पहला फूल जितना बड़ा रहता है ना उतना बाकी जो बाद में आते हैं वो उतने बड़े साइज़ में नहीं हो पाते हैं। पर फूल तो फूल है फ्रेंड्स, तो इसको हम आगे अभी नहीं, जब ये थोड़ा मुरझा जाएगा तब हम कट करेंगे। फ़िलहाल हम उसका आनंद लेंगे। और फ्रेंड्स यहाँ पे छाए में रख दी हूँ जो भी पौधे अभी मैं लगाई हूँ, इसका जो भी अपडेट रहेगा आने वाले वीडियो में आप सबको देखने को मिलेगा फ्रेंड्स। तो ऐसे ही मिट्टी बनाएं जिससे कि फ्रेंड्स बहुत कम खर्च में आपकी गार्डनिंग हो। और फ्रेंड्स ऐसे में आपको ज़्यादा खाद देने की आवश्यकता नहीं होती है, ज़्यादा झंझट नहीं रहता है। तो ऐसे ही आप मिट्टी तैयार करें garden और किचन के कचरे से और सुंदर सुंदर फूल लें। तो फ्रेंड्स अब ये जब पौधा बड़ा होगा इसमें मैं कौन-कौन सा लिक्विड डालूंगी, कैसे केयर करूंगी, आने वाले समय में आप सबको वीडियो देखने को मिलेगा। तो आज का वीडियो हम यहीं पे एंड करना चाहते हैं। उम्मीद करते हैं कि आप सबको ये वीडियो ज़रूर पसंद आई होगी। तो वीडियो को लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना, और आप सब अगर ये वीडियो इंस्टाग्राम, फेसबुक, मौज कहीं भी देख रहे हैं तो वहाँ पे भी मुझे फॉलो ज़रूर करना। अपना प्यार सपोर्ट ज़रूर देना फ्रेंड्स। हमारे चैनल को आप सब वीडियो देखते हो, वीडियो को लाइक नहीं करते हो तो प्लीज़ प्लीज़ एक लाइक ज़रूर करें। और हम फिर मिलते हैं अगले वीडियो में। Bye bye friends.